हाई वोल रादे रादे हूँचू पटल निर्स मारी उमर चे 23 अने हाँ अतियरे यूट्यूब नो जबर्दस क्रेज चाले जै अवे मारे पण एक यूट्यूब नी सर्वाद करवी दी पन सर्वाद क्या थी करवी एर लेके में वीडियो जोयो दवल बाई दो मड़िया नो धवल बाई नो वीडियो जोया पचि मने थयू के राजकोट माथी कये म कौई ना करी सके? त्यारे में सर्वाद करी कोमेडी वीडियो बनावानी औने आगड वीचार वानी त्यारे मारी पासे केमेरो नोतो औने ना आतु लेप्टोप एटले में मारा फोन माज सर्वात करी वीडियो बनावानी स्टोरी पन जाते लखी औने एक्टिंग पन जाते ज करी औने केरेक्टर पन जाते बनाविया अवे त्यारे मारे एक नानकडो सोरूम अतो सोरूम नी पाछड़ एक नानकड़ चेंजिंग रूम अतो अवे चेंजिंग रूम नी अंदर अज मारी पासे ट्राइपोड नो तू एटले में SC ना बोक्स उपर सेल्फी स्टिक चड़ावी ने त्या मोबाल चड़ावी ने वीडियो बनावानी सर्वात करी सामय कोई SC किवावारू नो तू के कोई SC पकडवारू नो तू एटले में एक पुठा पर SC लखी अन्ने ए दिवाल पर चोट़ाडी ने चाते जईक टिंग करी प्लस के लेप्टोप अतू ने एटले लेप्टोप फ्रेंड पासे थे लए आउतो अने पची एक वेक सुधी राकतो अने एमाईडिटी करतो पची आवस्तु दिरे दिरे आगल वत्ती गई वीवर्स थोड़ाक ओच आता सब्सक्राइबर पन थोड़ाक ओच आता अने गामडे जेरे जतो त्यारे वातू पन एवी थती क्या कूण आईवोचे गांडो आईवोचे अवे थिरे दिरे आवस्तु बदी चेंज थावा लागी टीम बनवा लागी अने लोको वीडियो अन पसंद करवा लागिया में मारी जातेज अलगलग केरेक्टर बनाविया चार पांच थी पन वधारे में केरेक्टर बनाविया चे मा एकातो तंदू तोतली चे बलकु थोड़ुक तोतलू अवे थिरे दिरे आवदी वस्तु आगलवदवा मंडी मने टीम मढ़वा लागी अने लोको न थोड़ो प्रेम मढवा लागियो एकले में आज रस्ते थोड़ुक आगर जवान वीचारियो पन साथे एक बिजनेस ओवो पन जरूरी छे एक मारे नानकली कपडानी सोक पन चे साथे औन अत्यारे नवो शोरूम पन चे चार पांच थी पन वधारे में केरेक वीवर्स एक्सो ने पात्री सता अने त्यार पची धिरे धिरे आख केरेक्टर पसंद आवा लागिया एटले वीवर्स पन वध्वा मंडिया पची एक वीडियो जिया मैं बनावियो 31 उपर ए 31 वीडियो लोको ने माइन्ड माने पन 8 मासी दो टात ते गयो ए वीडियो थी मुँ वधारे पड़तो आगर वधियो जू पची धिरे धिरे मने आगर रस्तो देखावा लागियो अने संगीता स्टूडियो माथी जईबाई सेट नो मने कोल आवियो अने मने 25 वीडियो नो कोंट्राक आपियो अने एक कोंट्राक पची मारू फेन फोलाइंग वधियो अने मने फाइनांच्याली पण बहु सपोर्ट मर्यों तिरे-दिरे बदू टीम पण बनी गयी अने मारे एक लाक सब्स्क्राइबर पण थेग्या अने इवेंट मढवा लागी अने तिरे-दिरे नाम पन खवा लागी अने पची पपा नो ममी नो सपोर्ट पेले थी पुपपव मने गांबडे गांडो आईवो गांडो आईवो एकेता था यह अवे शेलफी लेवावे जै अटले आ बदो घंडो चेंजी सहीवो पच्छी तिरे दिरे लेप्टोप केमेरों बदु में वस्सावी लेदू जै अन्ने घरनू अतियारे चे बदू अन्ने अतिया चालो अन्ने हाँ एक नानकडी सर्वात करो पन सर्वात एवी करो के लोको ना दिमाक सुधी नाई दिर सुधी पोचे दोस्तो आतो मारी स्टोरी हादी तमारी स्टोरी सुँँचे तमे तमारी स्टोरी माटे रेडी जोओ बाकी तो आ वीडियो ने लाइक करो सेर करो कोमें चैनल इन लिंक नीची आए पर लीचे रादे रादे मैं इस फिल्ड में काफी साल से हूँ राजकोट में मैंने काफी ड्रामा किया है दुर्दशन में किये है आकाश्वाणी में मैं एनांसर हूँ और साथी में डान्स के फिल्ड में एस अ कोरियोग्राफर यहाँ पे काफी चीज़े सिखाती हूँ जो आर्ट के रिलेटेड है तो बहुत ही क्रियेटिविटी के साथ जो भी मैं काम करती हूँ वो बहुत सोच समझ के करती हूँ ताकि जब भी हम स्टेज पे आए तो जो हम मैसेज देना चाहते है ओर्डियंस को वो उसको सही तरीके से पहुत सके वो एक आर्टिस्ट का काम होता है और मेरे खायाल से स्ट्रगल तो बहुत ही है क्योंकि जैसा हमको रोल मिलना चाहिए जैसा हमको काम मिलना चाहिए उस हिसाब से पैसा मिलना चाहिए वो सभी चीज़े बहुत ही मिसिंग है क्योंकि पहली बात तो ये है कि आर्टिस्ट में क्या कूभी है उसको evaluate करना अच्छी तरीके से तो वैसे डिरेक्टर मिलने चाहिए वैसा audience मिलना चाहिए और वैसी script होनी चाहिए और कुछ नया करना है तो वैसी audience मिलनी चाहिए कि जो नया है उसको accept करे क्योंकि कोई भी आर्टिस्ट है उसको उसकी personal life जो भी हो उससे avoid करके उससे दुर रखके वो as a artist as a human being वो कैसा है वो बहुत जरूरी होता है क्योंकि आर्टिस्ट से पहले मैं ऐसा मानती हूँ कि एक इंसान होना एक अच्छा इंसान होना वो बहुत जरूरी होता है कोई अच्छे फिल्म आती है तो उसका असर सीधा audience पे होता है समाज पे होता है society पे होता है तो विसे तरह कोई अच्छा ड्रामा है dance है कुछ भी art related है तो वो दिल से निकलता है और सीधा दिल तक जाता है तो यह जरूरी है कि हम इसकी जो बारिकी है उसको देखे और जितना हो सके उतना नया दे और जो artist है जो काफी कुछ करना चाहते है उसको एक मोका मिले बहुत ही struggle बहुत ही है क्योंकि देखो जितना समय देते हैं न उतना पैसा नहीं मिलता है उतनी कदर नहीं होती है ओडियंस में भी ऐसे लोग ज्यादा आते हैं कि अरे यह missing था वो missing था लेकिन missing तो बहुत ही होगा क्योंकि इतनी facility नहीं मिलती है इतनी help नहीं मिलती है तो काफी कुछ missing है लेकिन उसमें से भी क्या खिल के वहार आता है वो देखना काम होता है तभी यह आर्ट है वो जिन्दा रह सकती है क्योंकि अभी बहुत कुछ करना हम सब को बाकिए कि आर्ट जिन्दा रहे ना कि कोई इंसान का character ना कि कोई इंसान का वजूद कि मैं यह हूँ जब हम प्ले करते है तो हम हमारा नाम चेंज करके प्ले करते हैं तो हमारी आइडेंटिटी ज़रूरी है लेकिन आर्ट से ज़्यादा ज़रूरी आइडेंटिटी नहीं है क्योंकि हमारा काम है society को एक message देना और यह आर्ट को जिन्दा रखना तो यहाँ पे हमारा ड्रामा है पती कुल पत्नी पापरफुल ज्यादा तर ड्रामा होता है फिल्में होती है वो रियल लाइफ से रिलेटेड होती है और यहाँ पे हमारे डिरेक्टर है निर्लोकसर जी है दिनिश्वालासरा जी है सभी आर्टिस्ट ने बहुत ही इस आर्ट को जिन्दा रखने के लिए सालों से मैनत की है तो मेरी भी कुछ मैं छोटी से आर्टिस्ट हूँ तो मेरी भी यह फर्ज है कि जितना हो सके उत्रा हम सॉसाइटी को पोजिटिव करें आर्ट थू फ्रेंड्स दिस इस माई स्टोरी यह मेरी अंदर की बात है लेकिन काफिक लोग ऐसे हैं जो आपनी अंदर की बात है ना स तरीके से इजी तरीके से हुम सब में बाठ सकें क्यों क्यारा विडू आगई सब लोग चलो अपनी सीट लेका बेच जाओ अभी क्या है यहां पे अपन की स्टोरी सुरू होने वाली है क्या समझ गया क्या इस इंसाइट स्टोरी में अपन की स्टोरी आने वाली है तो बढ़ जाओ मेरे इस अभी नहीं से आप लोग समझ तो वे होगे कि मेरा प्रोफेशन क्या है हाँ दोस्तों आप सही समझें मैं हूँ निकुंश दवे पिछले 25 सालों से मैं इस फिल से जुरुआ हुआ तब 14 यह का था तब पहली बार स्कूल में आधूनिक कुष्ण का रोल किया था और उससे मुझे इतनी एप्रिशेशन मिली कि उसकी वज़े से मैं इस फिल में आ गया देरे-देरे कई नाटक किये कई कॉम्पेटिशन जीती गुजरात राज्य युवा महत्सों में मैंने तीन बार स्टेट लेवल में फर्स्ट आया हूं तो इसी वज़े से मुझे इस में इंट्रेस्ट में बढ़ने लगा दीरे-दीरे-दीरे-दीरे कई दोस्त बंते गए और इस दोस्तों के साथ मेरा नेटवर्क बढ़ता गया 2006 में फिल्मों में बहुत प्रोमोट किया इसलिए मैं उसको उनको द्रोणाचारीय बोलता हूं बाद में मेरी साधी जिन से हुई थी मेरी बैटरहाफ उसकी इंस्परेशन से उसकी साथ से मैंने 2011-2012 में एक दो बार कॉंपेडिशन में पार्ट लिया था जिसमें नईयनभाई वट करके हमारे राजकोट में है तो हमारे चाहदातर कॉंपेडिशन में जज होते थे उनकी म किड़ा कहां निकालने जाओं जो एक्टिंग का कीड़ा होता है वो निकलता नहीं तो मैं सोच रहा था कि मैं यह अपना एक्टिंग का कीड़ा कहां निकालने जाए और मैंने यह एक्टिंग का कीड़ा स्कूलों में निकालना शुरू किया वहीं पे मुझे मेरा एक दोस् मुझे ले गया मेरी सपनों की दुनिया की तरह वो दोस्त है गौतम दवे और वो मेरी सपना की दुनिया के पहले इंसान मेरे गुरू निरलोग भाई परमा जिनोंने मुझे फिल करवाया कि मैं अच्छा एक्टर ही नहीं मैं अच्छा डिरेक्टर भी हूं उनके साथ मैंने दो-तिन ड्रामों में काम किया था और उन्होंने मुझे रियलाइस कराया कि तुम अच्छे डिरेक्टर भी बन सकते हो तो वहीं से मैंने दोस्तों वहीं से मैंने अपनी डिरेक्शन की जर्नी भी सुरू की मैंने अपने डिरेक्शन में आज तक साथ आठ ड्रामास कर लिया मेरे अभी अपना प्रोड़क्शन वह भी सर की और हमारे गौतम जोशी है उसकी मदद से अपना खुद का प्रोड़क्शन हाउस में अपने एक ड्रामा बनाया है जिसके दोस्तो दोस्तो यह तो थी मेरी जर्नी की बात इस जर्नी के दोरान मुझे कई अडल साए आसा नहीं है कि जो मैंने जिस फ्लो से भाद कई डाली उसी फ्लो से मैंने सब कुछ खतम हो गया, कई अडल्स, वे तकलिफ आए, मैं आगे बढ़ता गया, कई लोग है, जो तुम आगे बढ़ रहे हो तो कीचते हैं, तोड़ते हैं, सपोर्ट करते हैं, उनके सपोर्ट से मैं आगे बढ़ता गया, और दोस्तों, मैं ऑक ही बात कहना चाहता, सपने देखो, देखो ना, उसे पूरा भी करो. दोस्तों, मैंने क्रिशी दर्शन में, दुरदर्शन में काम किया है, हमारे प्रेंसर के साथ. वहाँ पे मुझे सुभम ले गया था. उसके अलावा मैंने ड्रामा किया था, शाहुदान. वह एक ड्रामा ऐसा है, जिसमें मैंने दो ही बार काम किया है, और पांच बार उस ड्रामा का मैंने डिरेक्शन किया है. दोस्तों, यह जो फिल्ड है न, वह अलगी है. आज आप इस फिल्ड में, जहां पे एक छोटा सा रोल कर रहे है, में जो ड्रामा सेक्टर है, उसकी बात प्राहूं कि एक यह द्रामा मैंने एक छोटा सा रोल किया है, और उसी ड्रामा मैं मैंने लीड रोल भी किया है. मैंने पत् theoretी फरी गई, गुजिराथी ड्रामा है, लग्नमन्दी ड्रामा है, विलोपन देशाई का ड्रामा जहां पर मुझे बहुती बड़ा रिश्पोंस मिला है मेरा पहला डिरेक्शन किया हुआ ड्रामा मशाल लोग बोलते थे कि ये ड्रामा कुछ नहीं कर पायागा वो ड्रामा इतना एप्रिशेट हुआ उसी ड्रामा को कि उसका सेकंड नमबर आया और उसके डिरेक्टर को यहां के भिश्मपितमा कहे जाने वाले भरतबाई यागनिक ने बोला कि इसका डिरेक्टर कहा हुआ उसके बाद विलोपन देशाई की प्रीत प्रेत और पागल जहां पे मुझे नट्टू का था चारक मेटा का उल्टा चस्मा वो उस प्रोग्राम में आये थे और उसी ड्रामा को प्रीत प्रेत पागल को फर्स्ट नमबर दिया गया तो मैंने अपनी इस छोटी उम्र में मुझे बहुत कुछ करना है आप सबका साथ सहकार चाहिए जमाने में कहा जाता है कि कुछ भी नामूंकिंग नहीं है nothing is impossible but it is I am possible कौन कहता है कौन कहता है आसमान में सुराग नहीं हो सकता कौन कहता है आसमान में सुराग नहीं होता मेरे दोस्त एक तबियत से पत्थर उचाल के तो देख यह थी मेरी स्टोरी आपकी स्टोरी क्या है हर एक आदमी की हर एक की स्टोरी होती है वैसे आपकी भी होग कि मुझे भी कुछ कहना है तो हमारी इंसाइज स्टोरी पे आईए यहाँ पे लिंक पे आप जाएंगे इंसाइज स्टोरी की लिंक पे नीचे सब कुछ अच्छी तरह से हमारी सारी इंफोर्मेसन सेर की हुई है आप आएए शेर किरेजिए अपनी भी स्टोरी यहाँ पे वेलो एवर्यवन मैसेल इस रक्सेद वसावड़क। वैसे मैं आज अपनी रंगमंच की यातरा के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। मेरी रंगमंच की यातरा वैसे शुरुआ तो 1978 जुनागर। तो मैं 11 साल का था, at that time I performed my first play that was Amip Agalnatir. Then for 22 years, almost 22 years, I was busy with so many other things so I did not get the opportunity to perform. तो 2000 की साल में फिर से मुझे एक मोका मिला। और 2000 से लेकर, till date, आज की तारिक तब, I am working with theatre. It is my great privilege that I got so many opportunities and I performed a number of roles. मैंने सुर्दाश जी का भी रोल प्ले किया, तो जेल के केदी 420 का भी रोल प्ले किया, इंडिस्ट्रियलिस्ट का रोल प्ले करने का मौका मिला। कभी नर्मद बना, कभी गांधी जी बना। तो कहीं तरीके के खिरदार निभाने का मौका मिला। और यह मेरे लिए एक बहुत खास बात है। क्योंकि एक लाइफ एक ऐसा केनवास है। और इस केनवास में आप तरीके के खिरदार निभात हैं, तो आपको कुछ अलग-अलग करने का मौका मिलता है। अपरिके कारेक्टर इस होगे थे थे दिस के खिरदार निभाने का मौका मिला। तो ये मेरे लिए मेरा ये बड़ा मैं अपने आपको बड़ा परम सहुभा के मानता हूँ ये इश्वर की पूरी कृपा है मुझ पर कि ये सब कारेक्टर ये सब खिरदार निभाने का मौका मिला है और अगर मुझे ये पूछा जाए कि कोई एक करेक्टर जो कि मैं अपने दिल से और एक बार करना चाहता हूँ जिसे गांधी जी का कर ले आया तो ये बहुत अच्छा लगता है मुझे पर फिर भी जो कोई एक डिसेबल्ड परसन है जो एक खास तरीके का जैसे पाम अमिता बच्चन जी ने किया था या तो माई नेम इस खान में शारुप जी ने किया था ऐसा कोई करेक्टर मैं डेफिनेटली निभाना चाहता हूँ और मुझे उमीद है कि उपर वाला इस्वर प्लिए बात मेरी सुनेगा और बहुत लोगों का मुझे प्यार मिला है और मैं चाह तो धो फिर आपको बहुत अनन्द आपको थाएगा यहा थास चाहता है यह था that everyone will enjoy it in the best so this is my inside story and what about you जो चैनल के नीचे एक लिंक है आप इस लिंक को लाइक आप सकते हैं शेर कर सकते हैं and comment and just be the part of this तो आपको बहुत ही आनन्द भी लेगा और मैं चाहता हूं कि आप अपने आपको भी जोड सकते हैं thank you very much for your support